ਜੀ ਮਿੱਤਰੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਆ ਆਪਣੇ YouTube channel HK ਤੇ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸੱਤਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦਾ ਜੋ ਹਿੰਦੀ ਵਿਸ਼ਾ ਜੋ ਫਾਈਨਲ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਵਿਦ full solve. ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ YouTube channel ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਿਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇ। ਤੇ ਇਹ ਪੇਪਰ ਕੁੱਲ 80 ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਊ ਤੇ ਸੁੰਦਰ ਲਿਖਾਈ ਦੇ 5 ਅੰਕ ਵੱਖਰੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਜੇਕਰ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੇਪਰ ਦੀ ਪੀਡੀਐਫ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਦੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਜੁਆਇਨ ਹੋ ਕੇ ਪੇਪਰ ਦੀ ਪੀਡੀਐਫ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਪੇਪਰ ਵੱਲ ਵਧਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਕੁਝ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨੇ, ਧਿਆਨਪੂਰਵਕ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫੇਰ ਹੀ ਪੇਪਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਉਹ ਭਾਗ ਕ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਸ਼ਨ 1, निम्नलिखित बहुविकल्पी प्रश्न के उत्तर सही विकल्प विकल्प को चुने। पहले निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द पानी का पर्यायवाची नहीं है? ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਗ घोड़ा। अगे दूसरा, निम्नलिखित शब्दों में से आदमी शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आदमी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, शब्द चुने, मतलब शब्द चुनना। ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ रहेगा क मानव। अगे तीसरा, निम्नलिखित में से शुद्ध शुद्ध शब्द का चुनाव करें। ਇਹ शुद्ध ਕਿਹੜਾ? ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ रहेगा खखा मालूम। अगे चौथा, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द का चुनाव करें। ਇਹ 'ਚ शुद्ध हैगा ख पत्थर। अगे पंजवां, निम्नलिखित शब्दों में सर्वनाम शब्द चुने। ਇਹ 'ਚ ਸਰਵਨਾਮ ਹੈਗਾ ਮੈਂ, मतलब क। ਅੱਗੇ ਛੇਵਾਂ, निम्नलिखित में से क्रिया शब्द चुने। ਇਹ 'ਚ ਕਿਰਿਆ ਹੈਗੀ ਆ, मतलब जो सत यह क्वेश्चन आ ਛੇਵਾਂ, ਛੇਵੇਂ ਦਾ ਆਨਸਰ ਮਿਲਣਾ, मतलब क सही आ, ਛੇਵੇਂ ਦਾ ਕ ਆ ਜੂਗਾ। ਅੱਗੇ ਸੱਤਵਾਂ, निम्नलिखित शब्दों में से क्रिया विशेषण शब्द चुने। ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈਗਾ ਗ आज। ਅੱਗੇ ਅੱਠਵਾਂ, बाबा ने घोड़े को रोक लिया, वाक्य में कारक कारक का प्रयोग किया प्रयोग हुआ है। ਕਿਹੜੇ कारक का प्रयोग हुआ? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ कर्ता कारक, मतलब क। आगे दूसरा, निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के प्रश्नों में सही विकल्प को चुनिए। पहले का गीत गाने वाले बच्चे कहाँ से आए हैं? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ग भारत के कोने कोने से। आगे दूसरा, हम अपनी मंजिल कैसे पा सकते हैं? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ हैगा ये सभी, मतलब हिम्मत से भी, विश्वास से भी तो मेहनत से भी। इसका क्या ऑप्शन है ग, मतलब ये सभी। आगे तीसरा, हमें किस प्रकार के वचन बोलने चाहिए? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ख मीठे। आगे चौथा, गुरुजी ने गायों का उपचार करने के लिए बाई कन्हैया को क्या दिया? क्या दिया था? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ हैगा मरहम, मतलब तीसरा ग। अगे के तीसरा, निम्नलिखित बहुविकल्पी प्रश्नों के सही विकल्प का चुनाव करें। पहला, सागर शब्द का अर्थ चुने। सागर शब्द का अर्थ किया? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈਗਾ ਸਾਗਰ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ, मतलब ख। आगे दूसरा, रक्तदान शब्द का अर्थ है। रक्तदान शब्द का अर्थ है खूनदान, मतलब क। आगे तीसरा, अध्यापक शब्द का अर्थ क्या है? अध्यापक शब्द का अर्थ है स्वामी, मतलब मतलब ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈਗਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈਗਾ शिक्षक, मतलब ख, ख सही है। ਅੱਗੇ चौथा, निम्नलिखित प्रयास में ध्यानपूर्वक पढ़े व दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। ਪੰਜ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਣਗੇ, ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਊਗਾ। ਜੇ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, संगत की सेवा कौन करता था? ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਊਗਾ ਬਾਈ ਕਨ੍ਹਈਆ ਕਨ੍ਹਈਆ। अगे दूसरा, भाई कन्हैया गायों की सेवा किस प्रकार करता था? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ जो पानी पिलाकर। अगे तीसरा, भाई कन्हैया जी किसके भक्त थे? ਇਹਦਾ आंसर गुरबानी का, गुरबानी के भक्त थे। अगे उपहार शब्द का क्या अर्थ है? उपहार मतलब भेंट, नजर, नजराना। अगे पंजवा, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ जो कोई नहीं बेगाना। अगे पंजवा, निर्देश के अनुसार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। ਪੰਜ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਣਗੇ, ਸਹੀ ਗਲਤ ਨੇ। पहले कि दास शब्द का लिंग दासी होगा, ਇਹਦਾ बिल्कुल सही आ। अगे दूसरा, पैसा शब्द का बहुवचन पैसे होगा, आ भी सही है। असली शब्द का विपरीत नकली होगा, आ सही है। महान का भाववाचक संज्ञा मानवता होगी, ये बिल्कुल ही गलत आ। महान ਦਾ ਮਹਾਨਤਾ ਆਊਗਾ, ਮਾਨਵਤਾ ਮਤਲਬ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਅੱਗੇ ਪੰਜਵਾਂ, जहाँ पर घोड़े रखे जाते हैं उसे अस्तबल कह, कहते हैं, ये भी बिल्कुल सही आ। अगे छेवां, सही विकल्प का चुनाव करें। छे होंगे। पहला, रिक्त स्थान में उपयुक्त मध्यम पुरुष का प्रयोग कीजिए। पहला, डैश पता चल जाएगा, ਇਹ 'ਚ ਕੀ ਆਊਗਾ? ਇਹ 'ਚ ਆਊਗਾ तुम्हें, तुम्हें पता चल जाएगा। अगे दूसरा, दी, धीरा जूते पॉलिश करता था, वाक्य में कर्तावाचक क्रिया का प्रयोग प्रयोग हुआ है, ये बिल्कुल ही गलत आ। अगे तीसरा, रिक्त स्थान की बिंबोधिक का चुनाव करें। पहला, डैश मैं का मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ, ये चा जो अरे मतलब पहला। अगे चौथा, रिक्त स्थान में उचित संबंध शब्द भरे। ये जगह सड़क डैश काली सफेद लकीरें लगाई गई थी, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ सड़क पर, मतलब ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ, ਹਿੰਦੀ ਚ ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਪੰਜਵਾਂ, मार्ग शब्द में आधे र का प्रयोग हुआ है, आ बिल्कुल ही सही आ। ਅੱਗੇ ਭਾਗ ਆ ਗਿਆ ਖ, ਆ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ। ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਦੂਸਰੀ ਪੀਡੀਐਫ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਉਹ ਖੋਲ ਕੇ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਆਪਾਂ ਦੂਸਰੀ ਪੀਡੀਐਫ ਖੋਲ ਲਈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਾ ਪੇਪਰ ਸੋਲਵ ਆ। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं आठ प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में दे। ਅੱਠ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋਣਗੇ, ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦਾ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਅੱਠ ਅੰਕ ਦੇ ਹੋਣਗੇ। पहला, सुमति किस बात पर विश्वास करता था?
सुमति को इस बात पर विश्वास विश्राम था कि परमात्मा जो करता है वह अच्छा ही करता है। आगे रक्त समूह किस कितने प्रकार के होते हैं? रक्त को चार भागों में विभाजित किया जाता है, मतलब चार प्रकार के होते हैं। कि बाबा बाल्टी ने घोड़े का नाम था। बाबा बाल्टी अपने घोड़े को सुल्तान नाम से पुकारते थे। आगे हमारे झंडे के, हमारे देश के झंडे को क्या कहते हैं? ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ तिरंगा। अंग्रेजों की क्या नीति थी? ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਕੁਐਸਚਨ ਮਤਲਬ ਜੋ ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਹੋਊ ਲਿਖ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਕੀ ਆਂਸਰ ਇਹਦਾ। ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਛੇਵਾਂ, धीरा स्कूल के बाद क्या काम करता था? धीरा स्कूल के बाद एक सिनेमा हॉल के निकट बैठकर जूते पॉलिश करने का काम करता था। ਅੱਗੇ संवाददाता ने अशोक को क्या समाचार दिया? संवाददाता ने समाचार दिया कि कलिंग के महाराज लड़ाई में मारे गए हैं। ਅੱਗੇ गिल्लू कौन था? गिल्लू गिरहेली का बच्चा था। जूलिया को जूलिया को लेखक ने कितने रूबल दिए? जूलिया को लेखक ने ग्यारह रूबल दिए। अनु ने किसे डूबने से बचाया? अनु ने अपनी सहपाठी माला की बहन कला को कला को डूबने से बचाया। अगर निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर चार या पांच पंक्तियों में दे। ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਚਾਰ ਚਾਰ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਤਿੰਨ ਕਰਨੇ ਨੇ ਪੰਜ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਅੰਕ ਹੋ- ਦੇ ਹੋਣ ਕਰਕੇ 12 ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਊਗਾ। मतलब क्वेश्चन नंबर तीन, पहला बाबा बाल्टी का घोड़ा क्या क्यों प्रिय था? बाबा बाल्टी को अपना घोड़ा इसलिए प्रिय था, था जैसे माँ को अपना बेटा और किसान को अपनी खेत देखकर जो आनंद आता था वही आनंद बाबा बाल्टी को अपने घोड़े को देखकर आता था। वह घोड़ा बहुत सुंदर तथा बलवान था। बाबा बाल्टी उसे सुल्तान कहकर पुकारते थे। खुद दा खाना दान दाना खिलाते और देखभाल देखकर प्रसन्न होते थे। आगे दूसरा, अशोक ने बुद्ध धर्म क्यों अपनाया? कलिंग युद्ध के कलिंग युद्ध में हुई अस्थि तथा नरसंहार से उसे मन युद्ध में अब गया और वह अपने अपने कृत्यों को लेकर व्यथित हो गया वो था। इस इसी अशोक ने उबरने उबरने के लिए वह बुद्ध के उपदेशों के करीब आता गया और अंत में अप, उसने बौद्ध धर्म स्वीकार स्वीकारने के बाद उसने उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी किया। आगे धीरा ने चोर को कैसे पकड़वाया पकड़वाया? धीरा धीरा के पास एक ग्राहक आया जिसने पतलून कमीज पतलून कमीज पर।
पहनी हुई थी और लाल टाई बांधी हुई थी। देखने से वह एक अमीर आदमी लगता था। उसे धी, उसने धीरे से कहा कि उसके जूते पॉलिश कर दो। धीरा ग्राहक के जूते पॉलिश करने बैठ गया। धीरा ने देखा कि ग्राहक के दाएँ जूते में कुछ निकलता हुआ दिख, दिखाया। धीरा ने जल्दी उसे जूते पॉलिश कर दिया। जैसे ही वह आदमी अपनी बटुए में से पैसे निकालने लगा तो दी, धीरा धीरा ने चुपके से उसके दोनों जूतों में से फीते फीते एक दूसरे में बाँध दिए और उठ खड़ा हुआ। धीरा चप चप कर सिपाहियों के पास पहुँचा। पीछे से उसने अपने आद, आदमी को चिल्लाने सुना, सुनाओ बदमाश जगह ठहरे, लेकिन आदमी ने चलना चाहा तो वो मुँह के बल गिर गया, गिर पड़ा था कि दी, धीरज पाओ को लेकर आ गया। उन्होंने उस आदमी को हिरासत में ले लिया। अगे चौथा, स्व स्वैच्छिक रक्तदान से आप क्या समझते हो? स्वैच्छिक रक्तदान से अभिप्राय है वह इच्छा अनुसार अपने शरीर का रक्तदान करना। जब हम कहीं पर भी अपनी इच्छा से अपने रक्त का दान किसी शिविर अस्पताल या अन्य किसी स्थान पर करते हैं, वह स्वैच्छिक दान कहलाता है। किसी के दबाव या डर से किया गया दान स्वैच्छिक दान नहीं कहलाता है। अनु ने कला को कैसे बचाया? पहले उसने कला के बाल पकड़न पकड़कर ऊपर खींचना चाहा, लेकिन छोटे बाल होने के कारण वह उसे ऊपर ना खींच सकी। तब उसने उसे दोबारा पकड़ा और पकड़कर किनारे पर पास खींच लाई और कला ने कला को दीवार के साथ लग, लगा दिया। तभी माला ने कला को ऊपर खींच लिया। इस प्रकार अनु ने कला की जान बचा ली। आगे बाघ ग निम्न पंजाबी पंजाबी शब्दों में में किन्हीं चार शब्दों को का हिंदी में अनुवाद करें। ਜਿਵੇਂ ਕਿਸਾਨ, ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਆਜੂ, ਪੈਸੇ ਦਾ ਪੈਸਾ, ਇਮਾ ਇਨਾਮ ਦਾ ਆਜੂ ਪੁਰਸਕਾਰ, ਪੱਤਰ ਦਾ ਆਜੂ ਪੱਤਰ, ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਭਗਵਾਨ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼, ਸੜਕ ਦਾ ਸੜਕ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਗੇ क्वेश्चन नंबर ਪੰਜ, निम्नलिखित मुहावरे में पांच मुहावरों को वाक्यों में प्रयोग करें। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੌਖੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ मौत के घाट उतारना, कुलदीप ने मनदीप को समय पाकर उसको मौत के घाट उतार दिया। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ਬਦ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਗੇ ਛੇਵਾਂ, कोई एक पत्र करे, ਸੱਤ ਅੰਕ ਦਾ हुआ। खिड़की का शीशा टूट जाने पर प्रधानाचार्य मुख्य अध्यापक को क्षमा याचना के लिए प्रार्थना पत्र लिखे। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਸੇਵਾ ਵਿਖੇ ਮੁੱਖ ਅਧਿਆਪਕ ਜੀ, ਅੱਗੇ ਸਰਕਾਰੀ ਮਿਡਲ ਸਕੂਲ ਮਾਨਵਤਾ ਮਾਨਵਾਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਗੇ श्रीमान जी, निवेदन है कि आप आपके स्कूल में सातवीं कक्षा का छात्र हूँ। कल आधी छुट्टी में के समय मैं कक्षा में क्रिकेट क्रिकेट की गेंद के साथ खेल रहा था। अचानक गेंद कक्षा की खिड़की के शीशे पर जा लगी, जिससे खिड़की का शीशा टूट गया। इस घटना इस घटना के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। आगे से इस तरह की कोई गलती नहीं होगी, कृपया मुझे माफ़ किया जाए। धन्यवाद सहित। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਅੱਗੇ ਕਰੀ ਨਾਮ, ਰੋਲ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅੱਗੇ ਤਰੀਕ ਲਿਖ ਦੇਣੀ ਆ। ਅਥਵਾ ਜੇ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਿਚਲੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ। ਮਿੱਤਰ ਕੋ ਪ੍ਰਥਮ ਆਨੇ ਪਰ ਵਧਾਈ ਪੱਤਰ, ਇਹ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਮਸ਼ੀਨ ਮਨੀਸ਼ ਬਾਤੀਆ, ਨਿਊ ਨਿਊ ਕਾਲੋਨੀ, ਅੱਗੇ ਜਬਲਪੁਰ, ਅੱਗੇ ਮਿਤੀ ਲਿਖ ਦੇਣੀ ਹੈ। प्रिय मनोज, स्नेह नमस स्नेह नमस्ते। आशा है कि तुम वह कुशल होंगे। मैं तुम्हें परीक्षा में प्रथम आने की बधाई देना चाहता हूँ। यह सुनकर हम सबको बहुत प्रसन्नता हुई कि तुम्हें अपनी कक्षा में सबसे अधिक अंक मिले हैं और पुस्तक और पुरस्कार भी मिले। हमें हमें इस बात की बहुत ही खुशी कि तुम्हारी मेहनत सफल हुई। तुमने मन लगाकर साल भर पढ़ाई करी, इसलिए तुम्हें तुम्हें यह इनाम मिला। आशा है कि आगे भी तुम इसी तरह सफलता प्राप्त करोगे और अपने जीवन उज्जवल बनाओगे। तुम्हारे माता पिता को भी इस बात के बात से बहुत खुशी मिली होगी। उनको मेरा प्रणाम कहना। तुम प्यार सहित ਅੱਗੇ तुम्हारा मित्र मनीष। ਅੱਗੇ ਸੱਤਵਾਂ, नीचे दिए गए किसी एक विषय में निबंध अथवा कहानी लिखें। ਤਿੰਨ ਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਿय ਮਿੱਤਰ, ਮੇਰੀ कक्षा का कम कश कक्षा का कमरा, ਅੱਗੇ ਦਰਜੀ ਔਰ ਹਾਥੀ। ਇਹ 'ਚ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਹੈਗਾ ਮੇਰਾ प्रिय मित्र। अनुराग मेरा सबसे प्रिय मित्र है। उसका घर मेरे मेरे पास ही है। मैं प्रतिदिन उसके घर जाता हूँ, उसके साथ खेलता और पढ़ता हूँ। उसे उसके पिताजी पे पैसे पेशे से इंजीनियर हैं। अक, अकर और मेरे अंकल और मेरे परिवार के बीच बहुत ही घनिष्ठ संबंध है। मेरे और अनुराग के के परिचय सभी एक दूसरे को जानते हैं। हमारे मित्र हमारी मित्रता लगभग आठ वर्ष पुरानी है। हमारे विचार लगभग समान है। हमारी मित्रता के संबंध की भावना दूर दूर तक नहीं है। हम दोनों एक एक ही कक्षा में पढ़ते हैं। अनुराग वह बहुत नामकरण लड़का है। उसका उत्साह और आत्मविश्वास गजब का है। उसकी उसकी वाणी से शालीनता और नम्रता साफ झलकती है। उसे उसे मैंने किसी के साथ भी अमंद सब्र से बातें करते नहीं देखा। खे खेल में हार हार कर भी वह उदास और दुखी नहीं होता। दूसरी तरफ में थोड़ी ही हार की हार भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। जरा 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 सी बात में मुझे गुस्सा आ जाता है। उसे देखकर ही मेरी इस आदत में सुधार आया है। वह वह समय का बहुत पाबंद है। उस उसी ने उसी ने मुझे समय पर महत्व समझाया है। सच्चे मित्र की परीक्षा विपत्ति में होती है। अनुराग हमेशा मेरे घर परिवार में होने वाले किसी भी कार्य में मेरा हाथ बटाने के लिए तैयार रहता है। कहते हैं कि सच्चा मित्र मित्र ईश्वर अमूल्य उपहार है। मुझे अपने इस दोस्त दोस्त और हमारी दोस्ती पर गर्व है। ਅੱਗੇ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ मेरी कक्षा का कमरा। ਮੈਂ ਸਰਕਾਰੀ ਮਿਡਲ ਸਕੂਲ, ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਲਿਖ ਕੇ, मैं सातवीं कक्षा का छात्र हूँ। मेरी कक्षा का कमरा बहुत सुंदर है। कमरे कमरे के अंदर बहुत अच्छा रंग किया गया है। कमरे की दीवारों पर हम हमारे द्वारा तैयार की तैयार की किए के बहुत सारे सुंदर चार्ट लगे हुए हैं। इसमें दो दरवाजे और चार खिड़कियां हैं। कमरे कमरे हमारे बैठने के लिए सोलह बेंच लगे हुए हैं हैं तथा अध्यापक के लिए एक कुर्सी और एक मेज भी लगे हुआ हुआ है। ब्लैक बोर्ड के साथ ही एक कोने में एक अलमारी भी लगी हुई है। कमरे में एक लेक्चर स्टैंड भी है। मेरी कक्षा के कमरे में प्रोजेक्टर लगा हुआ है, जिस पर हमें सभी विषयों के संबंधित वीडियो दिखाई जाती है। कमरे में चारे चारों कोनों में स्पीकर लगा हुआ है। कक्षा के कमरे में एक नोटिस बोर्ड भी बोर्ड भी है, जिस पर सभी विषयों का पाठ्यक्रम लगाया गया है। इस इस कक्ष इस पर कक्षा के पीरियड की समय सारणी भी लगाई गई है। कक्षा के कक्षा के कमरे कमरे में चार पंखे लगे हुए हैं और रोशनी का भी रोशनी के लिए ट्यूब लाइट भी लगी हुई है। समय देखने के लिए दीवार पर घड़ी लगी हुई है। कमरे में एक कूड़ादान है जिस जिसमें हम कूड़ा फेंकते हैं। हम स, हम सब छात्र अपनी कक्षा के कमरे में हमेशा साफ सुथरा रखते हैं। कक्षा में बैठकर हम बड़े बड़े ही आनंद से पढ़ाई करते हैं। मुझे अपनी कक्षा का कमरा बहुत ही अच्छा लगता है। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਦੂਜੀ ਲਿਖ ਦੋਗੇ। ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਅੱਠ, ਸੁੰਦਰ ਲਿਖਾਈ ਦੇ ਪੰਜ ਅੰਕ ਹਨ। ਇਹ ਪੇਪਰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇੱਕ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। ਓਕੇ ਦੋਸਤੋ।